राजधानी रांची की सणकों पर उत्रा छात्रों का यह जन सहलाब आप देखिए। दरसल छात्रों का यह जन सहलाब केंडल मार्च के रूप में उत्रा है। चात्र पहले रांशी के स्टेट लाइबरेरी में जूटे और उसके बाद हाथों में केंडल लेकर अलबट एक का चौंक तक पहुँचे और फिर सरजना चौंक से होते हुए फिर अलबट एक का चौंक के पास पहुँचकर जेपीएस्ची के खिलाब खूब नारे बाजी परिक्षा को रद्ध करने की मांग को लेकर चात्रों का अंदोलन पिछले कई दिनों से लगातार चल रहा है कई चात्र रांशी के मुरहवादी मैदान में धरना पर बैठे थे लेकिन सुक्रवार की देर राथ पुलीस ने कई जेपीएस्ची के अभ्यर्थियों और चात् के अंधेरे में उठा कर ले गई और जिसके बाद सनिवार की सुबह सुबह चात्र और आक्रोसित हो गये लेकिन सनिवार के साम तक सभी अभ्यर्थियों और चात्र नेताओं को बॉंड भरवा कर छोड़ दिया गया लेकिन तब तक चात्र का आक्रोस काफी बढ़ चुका और यही वज़ा है कि आप देखिए कि सणक के किधर भी आप नजर दोड़ाईए जहां भी आप नजर दोड़ाईएगा सिर्फ चात्र दिखेंगे सैकडो हजारों की संख्या में उत्रे ये चात्र सिर्फ एक मांग कर रहे हैं कि जेपीएस्सी की जो पीटी परिक्षा हु हुई है उसे रद किया जाए आप देखिए कि सणक पर चलने तक की जगह नहीं है सैकडो हजारों की संख्या में चात्र रांची की सणकों पर उत्रे हैं और मुझे लगता है कि पिछले कई सालों में रांची की सणकों पर चात्रों का ऐसा आंदुलन देखने को नहीं मिला है जो आज देखने को मिल रहा है नो सिर्फ छात्र बलकि छात्राएं भी हाथ में केंडल लेकर अपना किताब बस्ता पीट पर बैग में लेकर सणक पर उत्रे हैं देखिए ये रांची के अलबाटिक का चौक के साथ साथ मैन रोड के कई इलाकों में ये छात्र हाथों में केंडल लेकर इसी तरह घूमते रहे और जेपियसी परिक्षा को रध करने की मांग करते रहे